माघ मास के गुप्त नवरात्रों की दुर्गा अष्टमी के दिन एक लौंग का किया गया छोटा सा उपाय करवा सकता है आपके बच्चों का विवाह। यदि आपके बच्चों की शादी में लगातार देरी चल रही है, लगातार अड़चने आ रही हैं, बनती बनती बात भी बिगड़ जा रही है, तो ये कार्यक्रम आपके लिए है। इस कार्यक्रम में आप मेरे साथ शुरू से लेकर के अंत तक बने रहना और जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूं इसको अच्छे से समझ लेना। यदि दुर्गा अष्टमी के दिन ये उपाय आप कर देते हैं तो यकीन मान के चलिए आपके बच्चों की शादी के लिए कोई न कोई अच्छा प्रस्ताव आएगा और आपके बच्चों की शादी फिक्स हो जाएगी। नमस्कार, मैं पंडित GS Kaushik आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel G S Gharit Kaushik में। कई बार बच्चों की जन्म कुंडली में ग्रह और नक्षत्रों का एक ऐसा दुर्योग बन जाता है जिसके चलते विवाह में लगातार देरी होती रहती है, लगातार विलंब होता रहता है। रिश्ते आएंगे, बातें चलेंगी, लेकिन कोई भी बात, कोई भी रिश्ता सफलता तक नहीं पहुंच पाएगा, बीच में ही ब्रेक हो जाएगा। और कई बार रिश्ता पक्का हो भी जाए तो अंत में जाकर के बात बिगड़ जाएगी। देखने वाले आएंगे, देख करके चले जाएंगे, लेकिन किसी भी प्रकार का पॉजिटिव रिप्लाई उनकी तरफ से हमें मिल नहीं पाएगा। हम इंतजार करते रहेंगे, बच्चों की उम्र लगातार निकलती जाएगी। यदि आप इन सारी समस्याओं से परेशान हैं, दुखी हैं, तो आज जो उपाय मैं आपको बताने वाला हूं, ये उपाय आपने दुर्गा अष्टमी के दिन कर देना है। माघ मास के गुप्त नवरात्रों की दुर्गा अष्टमी उनतीस जनवरी दो हज़ार तेईस रविवार के दिन मनाई जाएगी, तो आपने ये उपाय इसी दिन करना है। कार्यक्रम को आगे लेकर के चलूं इससे पहले आपसे निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इसी प्रकार की नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और वो वीडियो आप आसानी से देख पाएं। प्रिय दर्शकों, आपसे एक छोटी सी शिकायत करना चाहूंगा, आप वीडियो को देख लेते हैं, उपाय भी कर लेते हैं, उसका लाभ भी आपको मिल जाता है, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं, वीडियो को लाइक करना भूल जाते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना ये निःशुल्क होता है, इसमें आपका कोई भी पैसा नहीं लगता है। और यदि आप सब्सक्राइब करते हैं तो हमारा मनोबल बढ़ता है और आपको भी इसका फायदा होता है। जब भी हम इसी प्रकार की नई वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन तुरंत आपको मिल जाएगा, आसानी से आप उसे देख पाएंगे। तो इसलिए कहता हूं, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें।
तो प्रिय दर्शकों, पहले तो ये जान लीजिए कि ये उपाय आपने दुर्गा अष्टमी के दिन किस समय करना है। ये उपाय आप सुबह के समय भी कर सकते हैं और शाम के समय भी कर सकते हैं। बस ध्यान इतना सा रखना है कि दोपहर में नहीं करना, सुबह यानी कि ग्यारह बजे से पहले पहले और शाम को यानी कि चार बजे के बाद और सूर्य अस्त होने से पहले, इस समय में ये उपाय आपने कर देना है। अब ये जान लीजिए कि ये उपाय करने के लिए आपके पास सामग्री क्या होनी चाहिए। आपके पास होनी चाहिए लौंग, बिल्कुल साफ सुथरी लौंग होनी चाहिए। और लौंग कितनी होनी चाहिए, आपकी जो उम्र है उसके अनुसार। अब मान लीजिए आपकी उम्र पच्चीस साल की हो चुकी है और छब्बीसवें साल में अभी आप चल रहे हैं, तो फिर छब्बीस लौंग आपने लेनी है। यानी कि वर्तमान समय में जिस उम्र में आप चल रहे हैं उतनी ही लौंग आपने लेनी है। और आपको चाहिए एक रेड कलर का छोटा सा कपड़ा रुमाल के साइज का। और आपको क्या चाहिए, तीन फूल चाहिए लाल रंग के, और एक चाहिए इत्र, और एक चाहिए शुद्ध देसी घी का दीपक। ये सामग्री आपके पास होनी चाहिए ये उपाय करने के लिए। अब ये जान लीजिए कि ये उपाय आपने करना कैसे है। अब जो लौंग आप लेकर के आए हैं अपनी उम्र के अनुसार, वो लौंग इस लाल रंग के कपड़े में रख करके एक पोटली आप बना लीजिए। उसके बाद जो लाल रंग के पुष्प आप लेकर के आए हैं, आप गुलाब के फूल भी ले सकते हैं, गेंदे के भी ले सकते हैं, लाल रंग का कोई भी फूल हो वो ले लीजिए। और जो इत्र आप लेकर के आए हैं वो इत्र थोड़ा थोड़ा उन तीन लाल फूलों पर लगा लीजिए और एक शुद्ध देसी घी का दीपक आप तैयार कर लीजिए। तो ये तीन चीजें आपके पास हो गई। एक तो वो पोटली जिसके अंदर आपने लौंग बांध दी, दूसरा एक शुद्ध देसी घी का दीपक, और तीसरी चीज हो गई तीन लाल रंग के फूल जिनके ऊपर आपने इत्र लगा के तैयार कर लिया है। अब ये तीनों चीजें लेकर के आपने जाना है दुर्गा मां के मंदिर में। यदि दुर्गा माँ का मंदिर आपके आसपास नहीं है तो कोई भी माता का मंदिर हो वहां आप चले जाइए, या फिर शिव मंदिर में भी आप जा सकते हैं, क्योंकि शिव मंदिर में जो शिवलिंग होता है वहां पर मां अंबिका बिल्कुल होती है, तो वहां पर भी ये उपाय किया जा सकता है। तो आप चले गए मंदिर में। मंदिर में जाने के बाद सबसे पहले जाकर के माता जी के सामने ये जो दीपक आप लेकर के गए हैं इसको आपने जला देना है। उसके बाद आपने ये जो पुष्प हैं ये माता रानी को अर्पित कर देने हैं, माता रानी के सामने ही रख देने हैं। उसके बाद ये जो पोटली आपने बनाई है, ये पोटली ऐसे ही, मतलब खोलना नहीं है इसको, ऐसे ही बंधे हुए आपने माता रानी के सामने रख देना है और वहां पर बैठ करके एक मंत्र का जाप आपने करना है। अब मंत्र कौन सा है, बड़ा आसान सा मंत्र है, आप स्क्रीन पर देख लीजिए, इसका उच्चारण मैं कर देता हूं। ओम दुम दुर्गाए नमः।
ओम दुंग दुर्गाय नमः। बड़ा ही आसान मंत्र है। आप इसको दो से तीन बार बोलोगे, दस बार बोलोगे तो आपके दिमाग में बैठ जाएगा, आपको याद हो जाएगा। और यदि याद नहीं भी होता है तो फिर पेन कॉपी की सहायता से आप लिख लीजिए और देखकर भी इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। अब इस मंत्र का जाप आप एक सौ आठ बार कर दीजिए, यानी कि एक माला आप इसकी कर दीजिए। और यदि इतना समय नहीं है तो फिर केवल इक्कीस बार कर दीजिए। और जब मंत्र का जाप आप कर रहे हैं तो रुद्राक्ष की माला का प्रयोग आप कर सकते हैं, हल्दी की माला का प्रयोग आप कर सकते हैं, तुलसी की माला का प्रयोग आप कर सकते हैं। कोई भी माला आप ले लीजिए, उस माला की सहायता से एक सौ आठ बार कर दीजिए। और यदि आपके पास ज्यादा समय है तो दो माला, तीन माला, पांच माला, सात माला, जितना आप पर बन पड़े उतना कर दीजिए। अब मंत्र का जाप करने के बाद आपने हाथ जोड़ करके महामाई से प्रार्थना करनी है कि हे महामाई, मेरे बच्चों की शादी में लगातार देरी चल रही है, लगातार अड़चने आ रही हैं, तो कोई ऐसा चमत्कार करें जिसके चलते मेरे बच्चों की शादी जल्द से जल्द फिक्स हो जाए और उनका विवाह हो जाए। अब ये उपाय बच्चे खुद भी कर सकते हैं। यदि बच्चे खुद कर रहे हैं तो भी इसी तरीके से करना है। विधि विधान यही रहेगा, चाहे माता पिता करें चाहे बच्चे करें, तो विधि विधान यही रहेगा। माता रानी से आपने प्रार्थना अवश्य करनी है अंत में। तो इस प्रकार से प्रार्थना करके आप अपने घर चले आइए। देखिए, जब आप प्रार्थना करते हैं ना तो बिल्कुल मन से आपने करनी है, समर्पण भाव से, हृदय से, बिल्कुल मन से जब आप प्रार्थना करेंगे तो माता रानी अवश्य आपकी जो प्रार्थना है उसको स्वीकार करेंगी और आपकी जो मनोकामना है उसको पूर्ण करेंगी। तो प्रिय दर्शकों, इस प्रकार से आपने ये उपाय माघ मास के गुप्त नवरात्रों की दुर्गा अष्टमी के दिन करना है। यदि आप अपने बच्चों की जन्म कुंडली का विश्लेषण मुझसे करवाना चाहते हैं, जानना चाहते हैं कि आपके बच्चों की शादी में लगातार देरी क्यों हो रही है, कौन से ग्रह की वजह से ये समस्याएं उनके जीवन में आ रही है, तो फिर आप अपनी समस्या टाइप करके या फिर अपने बच्चों की जन्म डिटेल लिखकर स्क्रीन पर दिखाए गए व्हाट्सएप नंबर पर भेज सकते हैं और मुझसे अपने बच्चों की जन्म कुंडली का सटीक विश्लेषण करवा सकते हैं। सटीक विश्लेषण करवाने के बाद आपके बच्चों की कुंडली के आधार पर जो भी जल्दी शादी होने के सटीक उपाय बनते हैं वो मुझसे जान सकते हैं। प्रिय दर्शकों, यदि कार्यक्रम आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट भी करना और यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मुझसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।